अस्सलाम वालेकुम जी। Welcome back to my channel indiaskitchen. उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाएंगे Eid special seekh kabaab. बहुत ही इजी और आसान सी इसकी रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी। kabab बनाते वक्त जो मसले पेश आते हैं, मेरी कोशिश ये रहेगी कि आज की रेसिपी में मैं उसका सॉल्यूशन बताऊं। जब हम kabab बनाते हैं तो या तो हमारे kabab टूट जाते हैं या बहुत ड्राई हो जाते हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक किलो कीमा ले लें और एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक चॉप करके उसका पानी निकालकर उसमें शामिल कर दें। तीन से चार हरे मिर्च और कुछ धनिया की पत्ती डालकर फाइन सा कीमा बना लें और फिर उस पर दो ब्रेड के स्लाइसेस को उसमें डालकर बाकी के गोश्त को पीसकर रेडी कर लें। इससे kabab में बाइंडिंग बहुत अच्छी आ जाएगी। अब हम इस पे कुछ मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक चम्मच नमक, एक चुटकी हल्दी पाउडर, एक चम्मच मिर्च पाउडर, एक चम्मच ज़ीरा पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच गरम मसाला और थोड़ा सा कसूरी मेथी। और कलर के लिए एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाल दें और ये सबको अच्छे से मिक्स कर लें। करीब सात से आठ मिनट अच्छे से मिक्स करने के बाद एक चम्मच घी उस पर शामिल कर दें या बटर डालकर इसको अच्छे से हाथों से मुक्की लगा लगा कर बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लें और इसको दस मिनट के लिए साइड पे रख दें। दस मिनट के बाद अगर आपके पास सीख है तो आप वो सीख ले लें और अगर नहीं है तो मेरी तरह कुछ भी आपको स्ट्रॉ वगैरह कुछ भी अगर मिले तो आप उस पर थोड़ा सा हाथों पे ऑयल ग्रीस करके और वो स्टिक पे भी ऑयल ग्रीस कर लें। फिर उस पर हम ये जो कीमा है उसको लेकर अच्छे से लगाएंगे, बिल्कुल हाथों से दाब दाब कर उसको शेप दे दें। देखिए कुछ इस तरीके से बनाकर इसको रेडी कर लें और बहुत आसानी से ये निकल जाते हैं। इसी तरीके से बनाकर सबको एक साइड पे रख लें। देखिए बहुत आसानी से सब बनकर तैयार हो गए हैं। एक कढ़ाई पे हम ऑयल गरम करेंगे, ज़्यादा ऑयल मत दीजिएगा वरना ये खुल जाएंगे। बिल्कुल हल्का सा ऑयल देकर शैलो फ्राई हम करेंगे। इसको उलट पुलट कर चारों तरफ से हमें फ्राई करना है। इस प्रोसेस में कम से कम सात से आठ मिनट लगेंगे। सब बिल्कुल फ्राई होकर रेडी हो जाएंगे। ख़ास इस बात का ध्यान रखिएगा कि जब आप फ्राई करें तो गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम टू लो रहे ताकि चारों तरफ से इक्वली फ्राई हो जाएं। अब हम इसको ऑयल से बाहर निकाल लेंगे और जो बाकी के kabab हैं, उनको भी इसी तरीके से मीडियम टू लो फ्लेम पे ही फ्राई करके सबको ऑयल से बाहर निकाल लेंगे। तो देखिए कितने मज़ेदार से kabab बनकर तैयार हैं। सबसे मज़े की बात यह है कि ना ही हमारे kabab टूटे हैं और ना ही ड्राई हुए हैं। बहुत मज़ेदार रेसिपी है फ्रेंड्स, एक बार इस प्रोसेस से ज़रूर बनाएं, इंशाल्लाह आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगा। रेसिपी पसंद आए लाइक शेयर कीजिए, दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।